असकार दोस्तों, आपका स्वागत है प्रताव गड़ी किचन में, I hope आप सभी अच्छे होगे दोस्तों आज हम बनाएंगे वरत में खाने वाली सिंघाडे की पखोडी अगर आप सेंधा नमक का यूज़ करते हैं, तो आप इसे किसी भी वरत में बना सकते हैं तो आएए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं, इसके लिए मैंने यहाँ पर इंग्रेडियन्स ले लिया है, आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर एक कटोरी सिंघाडे का आटा लिया है, तीन मीडियम साइज की बाय लालू ली है, हरी धनिया का पत्ता लिया है, और दो मिर्च फेपाद और यहाँ पर काली मिर्च पाउडर और सेधा नमक लिया है इसके बाध हम यहाँ पर आलू को मैस कर लेंगे, अब इसमें हम जो हमारे पास सिंघाडे काटा है, उसको मिला देंगे, यहाँ पर हम एक कटोरी सिंघाडे काटा लिये हैं, उसके लिए मैंने यहाँ तीन मीडियम साइजी आलूली है इसके बाद हम हरी दनिया कपती मिला देंगे हरी मिर्च काटके रखे ते उसको मिला देंगे और यहाँ पर काली मिर्च पाउडर डाल देंगे इसके बाद से लिदा नमग देंगे अब हम इसे mix कर देंगे दोस्तों आपको इसमें जितना पानी का यूज लगे उतना ही डालें आप जैसे पकोड़ी बनाते हैं उसी हिसापसे इसको बनाना है ना बहुत जादा गीला करना है ना बहुत जादा इसको टाइट रखना है देख सकते हैं यहाँ पर हमारा यह जो आटा है इसको मैंने त्यार कर लिया है जैसे यह आप बेशन और प्याज की पकॉड़ी बनाते हैं उतना है इसको गेला रखना है हम यहां पर कड्हाई में देशी घी डाल देंगे च Ow hurry यहां उसको डाल देए हमारा घी यहां पर गरम हो चुका है आप इसमें पकॉड़ी डाल देंगे आपको छोटी-षोटी पकॉड़ी बनाना है कि इसको लोफ लेम पर पकाई अच्य से यह एक साइट हो चुकी है अब इसको पलड़ देंगे यह पकोड़ी थोड़ी सी चबकती है कड़ाई में आप इसको अच्छे से पलड़ दें नाम से यहाँ पर हमारी पकोड़ी जो है वो आप देख सकते हैं अच्छे से गूर्डन ब्राउन करण की हो चुकी है अब इसको ह निकाल लेंगे, आप पकोड़े को टीशी पेपर निकाले, ताकि जो भी एक्ष्ट्रा ओयल या घी है, पो टीशी पेपर में सोख ले, इसी तरह आपके पास और जो पकोड़े हैं, आप उसको उन बना ले, यहां पर हमारी पकोड़ी बन कर तयार है, आप देख सकते हैं, अब हम इसको हरी चटनी के साथ सर्व करेंगे, यह पकोड़ी बहुत ही अच्छी बनती है, आप एक बार ट्राई जरूर करें,